वाले वो है Voltage और EMF के बारे में। काफ़ी बार आप लोगों ने सुना होगा कि what is voltage और EMF, और ज़्यादातर अभी तक आप लोगों ने यही पढ़ा है कि Voltage और EMF सेम चीज़ है, ठीक है, क्योंकि Voltage की यूनिट भी वोल्ट होती है और EMF की यूनिट भी वोल्ट ही होती है, ठीक है। और ज़्यादातर यही बोला जाता है कि Voltage और EMF सेम है, ठीक है। एक जनरल अगर हम पढ़ाई करते हैं तो ठीक है, बट यही क्वेश्चन अगर आपसे इंटरव्यू में पूछ लिया जाता है तब आपको थोड़ा अपना चेंज करना पड़ेगा और आंसर में दोनों के बारे में कुछ एक अलग बात बतानी होगी। सेम ही है कि Voltage और EMF दोनों ही सर्किट में Current फ्लो कराने के लिए आवश्यक है, ठीक है, मान लिया, लेकिन एक अलग आंसर देना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि what is voltage and what is current. थोड़ा सा हमें अपनी पिक्चर यहाँ पे चेंज करनी पड़ेगी। तो देखिए Voltage की मैं सबसे पहले बात करूंगा, एक एक करके हम लोग बात करेंगे what is voltage. तो Voltage एक्चुअली में कहता है दो पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। अब पोटेंशियल डिफरेंस कब होगा? जब कोई एक चीज़ ज़्यादा होगी और एक चीज़ कम होगी। मान लीजिए कोई एक चीज़ ऊपर एक चीज़ नीचे, तो उसे ही तो डिफरेंस कहेंगे। अगर दोनों बराबर आ जाएगी तो वो सेम हो जाएगा, डिफरेंस कैसे होगा? तो जब दोनों अलग अलग लेवल पे आएगी तभी दोनों में डिफरेंस होगा। तो that is voltage. Voltage क्या है? एक पोटेंशियल डिफरेंस है। तो देखिए ये है हाई पोटेंशियल, ये है लो पोटेंशियल। तो हाई पोटेंशियल से लेके लो पोटेंशियल में जो डिफरेंस है वही आपका Voltage है। तो देखिए यहाँ मान लीजिए ज़्यादा पानी है तो क्या होगा, यहाँ से धीरे धीरे पानी यहाँ तक आएगा। कब तक आएगा? जब तक इन दोनों का लेवल बराबर नहीं हो जाता। जैसे इन दोनों का लेवल बराबर हो जाएगा, यानी कि ये सारा पानी यहाँ भर जाएगा, ठीक है, ये सारा पानी यहाँ भर गया और यहाँ से खाली हो गया, तो बस इन दोनों का लेवल बराबर हो गया। तो Voltage का काम क्या है, एक तो हमने पढ़ा था वीडियो, मैंने आपको बताया था कि voltage is a force, voltage एक फोर्स है जो कि इलेक्ट्रॉन को फ्लो कराने में मदद करता है, ये बताया था। तो देखिए Voltage एक पोटेंशियल डिफरेंस है, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल, जहां हमने फोर्स दिया था वहां फोर्स ज्यादा है, बाद में कम है, तो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल। तो Voltage क्या है, एक पोटेंशियल डिफरेंस है, पीडी यानी कि potential difference is needed to make flow electron from one point to another point, यानी कि एक पोटेंशियल डिफरेंस है एक तरह का जो कि इलेक्ट्रॉन को फ्लो कराने में मदद करता है। तो ये हो गया आपका Voltage. Voltage के बारे में बस आपको इतनी बात ध्यान रखनी है कि ये एक तरह का फोर्स है, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रॉन को फ्लो कराने में मदद करता है। एक बात हम और कह सकते हैं कि Voltage एक तरह का, अ, मैक्सिमम पोटेंशियल हम लोग कह सकते हैं। Voltage मैक्सिमम पोटेंशियल डिफरेंस है एक ओपन सर्किट में, ठीक है, ध्यान रखेंगे Voltage एक मैक्सिमम पोटेंशियल है ओपन सर्किट के अंदर। और अब बात करते हैं EMF की, तो EMF क्या होगा, मैक्सिमम पोटेंशियल यानी कि maximum electrical potential at close circuit. EMF की जब भी हम बात करेंगे तो क्लोज सर्किट के अंदर बात करेंगे। देखिए क्या है EMF यहाँ से कि EMF is required to maintain flow of electron, यानी कि अगर इलेक्ट्रॉन कम पड़ रहे हैं, ठीक है, तो EMF एक वो चीज है जो सेल्फ जनरेशन करता है EMF का और Voltage का, और आगे उसको ट्रांसमिट करता है, जिससे अगर कहीं पे इलेक्ट्रॉन्स की कमी आ गई है तो वो उस कमी को पूरा कर सके। तो देखिए EMF is required for maintain flow of electron, EMF is required to Maintain flow of electron which is also known as voltage. यानी कि EMF क्या है, इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो हो रहा है अगर वो किसी वजह से रुक गया है तो उसको प्रोवाइड करने का काम कौन करेगा, EMF, ठीक है। Voltage क्या है, इलेक्ट्रॉन फ्लो कराने में मदद करता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन जो EMF क्या करता है, जो इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं Voltage में उसे फ्लो कराने में मदद करता है, ठीक है। इस EMF is required for maintain कि जो इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं वो बराबर रहे, मेंटेन रहे। देखिए यहाँ से हम देखते हैं कि यहाँ पे एक दो टैंक है आपके पास, इसमें पानी फुल है, इसमें कम है। अब क्या होगा, यहाँ से देखिए, यहाँ से भी छेद है और यहाँ से भी छेद है। अब इसको मैं मान लेता हूँ सोर्स ऑफ EMF, ठीक है। अब मान लीजिए अगर यहाँ पे EMF कम पड़ गया, यहाँ पे कम पड़ गया तो क्या होगा, देखिए यहाँ से ये कंटिन्यूसली पाइप के थ्रू ऊपर जाता रहेगा, तो ये साइकिल कंटिन्यूसली चलती रहेगी। यहाँ पानी जाता है, यहाँ और यहाँ देखिए दोनों तरफ से पानी इधर आ रहा है, और क्या होगा, एक पाइप यहाँ दे दिया और यहाँ से पानी यहाँ पे चढ़ता रहेगा। तो ये हो गया हमारा EMF का डायग्राम। मैं कह सकता हूँ EMF को हम यहाँ से अच्छे से समझ सकते हैं। EMF को समझने का एक और तरीका मैं आपको बताता हूँ। देखिए गाइस, ये हमने एक डायग्राम बनाया, ये एक मेरा पहाड़ है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, एक देख लीजिए, यहाँ पे मेरी चार पहिया है और इस चार पहिए की मेरी गाड़ी है। अब ये गाड़ी क्या होगा, यहाँ पे नीचे आने के लिए इसको, इस गाड़ी को यहाँ से नीचे आने, तो देखिए क्या आवश्यक है, Voltage है। नॉर्मल आपने एक फोर्स दिया, तो फोर्स देते ही, Voltage देते ही ये गाड़ी क्या होगा, ऊपर से नीचे आ जाएगी। तो है ना, इलेक्ट्रॉन क्या है, हल्का सा फोर्स दीजिए और वो आगे फ्लो होने लग जाता है, जिससे हम Current कहते हैं। तो ये हो गया Voltage. अब बात करते हैं, ये गाड़ी यहाँ तो आ गई, अब मान लीजिए यहाँ से चल के ये गाड़ी मेरी यहाँ पे आ चुकी है। अब मुझे इस गाड़ी को कहाँ ले जाना है गाइस, ऊपर लेके जाना है। अब देखिए ये इलेक्ट्रॉन थे फ्लो के यहाँ से आ गए, अब लेकिन अगर इन्हें ऊपर जाना है, क्योंकि Voltage इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो कंटिन्यूसली रहना चाहिए और क्लोज सर्किट की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो Voltage इस पिक्चर में नहीं आ पाता। अब क्या है, मेंटेन रखने के लिए, वो इलेक्ट्रॉन्स को मेंटेन रखने के लिए यहाँ जो फोर्स लगेगा, ठीक है, यहाँ जो फोर्स रिक्वायर होगा Voltage को कांस्टेंट रखने के लिए, यहाँ लिख लेंगे हम लोग टू कीप Voltage कांस्टेंट। तो Voltage को कांस्टेंट रखने के लिए जो हमें चीज आवश्यक होगी गाइस, हमने उसे बोल दिया EMF। एक चीज क्या, अगर आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है कि what is voltage और what is Current, तो Voltage तो एक फोर्स है जो कि इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो कराने में मदद करता है, लेकिन EMF वो फोर्स है जो कि इलेक्ट्रॉन के फ्लो को मेंटेन करके रखता है, यानी कि Voltage को कांस्टेंट रखने का काम क्या करता है, EMF करता है। ये आप अगर आंसर दोगे तो बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा। एक और चीज से हम लोग समझ सकते हैं, मान लीजिए कि एक है आपका एनर्जी बैंड ऊपर की तरफ है 10 जूल है, दूसरे का है 3 जूल, ठीक है, इसका 10 जूल है, इसका 3 जूल है, यानी कि इन दोनों के बीच पोटेंशियल डिफरेंस कितने जूल का है, 7 जूल का पोटेंशियल डिफरेंस है, यानी कि ऊपर से नीचे तक पोटेंशियल डिफरेंस है 7 जूल, ठीक है। अब इसको प्रॉपर देने के लिए मान लीजिए अगर मुझे यहाँ पे सप्लाई बैक देनी है, यहाँ से नीचे से ऊपर भेजना हो तो क्या करेंगे, बैटरी सोर्स लगाएँगे। तो Voltage के तो उदाहरण कई सारे हो सकते हैं, लेकिन अगर मैं EMF की बात करूं, ठीक है, EMF कहां कहां से आप लोग एग्जांपल ले सकते हो, तो गाइस EMF का एग्जांपल लेंगे बैटरी से, ठीक है। EMF का हम लोग एग्जांपल कहां से लेंगे, बैटरी से लेंगे।
बैटरी यानी कि वो सभी सोर्स जो इलेक्ट्रॉन दे सके, ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉन दे सके ताकि मेरा Voltage मेंटेन रह सके, उसे हम लोग EMF कहेंगे। एक और चीज जो आपको ध्यान रखनी है, EMF is always greater than voltage. EMF voltage से हमेशा हमेशा ज्यादा ही रहेगा। और इन दोनों की ही यूनिट क्या होती है, वोल्ट। इन दोनों की यूनिट क्या होती है गाइस, वोल्ट रखी जाती है, ये चीज ध्यान रखें। और EMF एक तरह का फोर्स है, ये चीज और देखिए, it is not a force, it is energy supply by a device like battery. यानी कि देखिए Voltage तो एक फोर्स है जो इलेक्ट्रॉन को मेंटेन रखता है, लेकिन EMF एक तरह से डिवाइस है जो कि कंटिन्यूअसली इलेक्ट्रॉन का फ्लो करती है, सप्लाई देती है, जिससे कि आपका Voltage कांस्टेंट रहे। तो देखिए आपने देखा होगा जब भी आप जनरेशन की बात करोगे तो आप क्या कहोगे, EMF जनरेट हो रहा है, ना कि Voltage जनरेट हो रहा है। अब EMF पैदा हो गया और अब वो आगे इलेक्ट्रॉन को Voltage को मेंटेन रखने का काम करता है। तो यहाँ से ये चीज ध्यान रखें। और पोटेंशियल डिफरेंस और voltage makes electron to flow while, तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या करता है, Voltage इलेक्ट्रॉन को फ्लो कराने में मदद करता है, जबकि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स पोटेंशियल डिफरेंस को कांस्टेंट बनाए रखने का काम करता है। तो यहाँ से क्या समझेंगे कि वो डिवाइस जो कि इलेक्ट्रॉन के फ्लो को कांस्टेंट रखता है उसे हम लोग EMF कहेंगे, ठीक है। The driving force a device that keeps the constant flow of charge that is called EMF। तो ये हो गया आपका EMF और Voltage में अंतर। आई होप आपको समझ आ गया होगा कि EMF क्या है, Voltage क्या है। एक बार फिर बता रहा हूँ, Voltage आपका होता है कि इलेक्ट्रॉन को फ्लो कराने में जो पोटेंशियल डिफरेंस मदद करता है दैट इज Voltage, और EMF को कांस्टेंट, Voltage को कांस्टेंट रखने के लिए जो चीज मददगार है उसे हम लोग EMF कहते हैं। ये आपको इंटरव्यू में आंसर देना है। आई होप आपको EMF और Voltage का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि जब भी हमारी नई वीडियो आए आप लोगों को तो अपडेट सबसे पहले पहुंच सके। थैंक यू गाइस, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।
मांगेगा दे देंगे यार इतनी आप इसकी मैडम।